जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइए। बच्चियां जब ससुराल में खुश नहीं रह पाती हैं तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा दोष होता है। दोनों घरों के लिए एक बहुत बड़ा दोष होता है, मायके के लिए भी और ससुराल के लिए भी। मायके के लिए इसलिए क्योंकि कहीं ना कहीं आपने जिस घर में बच्चियों को ब्याया है वो वहाँ जाकर खुश नहीं है, तो उसके दुख का कारण एक परसेंट आप भी होते हैं। ससुराल इसलिए क्योंकि आप किसी के घर की लक्ष्मी को जब अपने घर लेकर आते हैं तो कहीं ना कहीं उसके दुख का कारण आप होते हैं, इसलिए ससुराल में भी ये दोष ज़रूर लगता है। कई कई कंडीशंस पे ऐसी स्थितियों में घरों में ये दोष वंश दोष या फिर कुल दोष के रूप में भी उत्पन्न हो जाता है। किसी भी औरत के आंसू अगर किसी की वजह से निकलते हैं ना, तो उस इंसान को ईश्वर बहुत मुश्किल से माफ़ कर पाते हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसा ही उपाय बताने आई हूँ जिससे लड़कियां अपने ससुराल में सुख भोग सकें। देखिए, गलती किसकी है, कौन गलत है, ये तय कर पाना बहुत गलत है और बहुत कठिन भी है, क्योंकि जब आप किसी एक पक्ष की तरफ होंगे तो आपको लगेगा ये ही सही है, दूसरे पक्ष को आप गलत ही मानेंगे। यही कारण है कि आज तक कभी कोई नहीं समझ पाया कि जिन ससुराल में लड़कियां दुखी रहती हैं उसमें कारण लड़कियां खुद होती हैं या उस परिवार की सास, नंदें या और रिश्तेदार होते हैं। लड़कियों की सुनेंगे तो वो यही कहेंगे कि हमारी सास ऐसे करती हैं, ननद ऐसा करती हैं। सास की सुनेंगे तो कहेंगी कि बहुएं ऐसा करती हैं। कारण कोई भी हो, मैं एक बहुत सिंपल सी बात कह रही हूँ। एक जनरेशन खत्म होने की तरफ जाती है, एक सास बूढ़ी हो रही होती है, उसके कंधे अब झुकने लगते हैं, उसके सिर पर रखा भार उसे बहुत ज़्यादा परेशानियां देता है। एक उम्र के बाद उन्हें रिटायरमेंट देने के लिए ये प्रथा बनाई गई है, जहाँ पर एक नया बच्चा आकर उन परंपराओं को अपनाता है, उन परंपराओं पर अपना एक अलग सा हस्त चिन्ह बना देता है और उन चीज़ों को आगे बढ़ाते हुए उस घर में खुशियां बिखेरने का काम करता है।
लेकिन यही चीज़ें जब बहुत ज़्यादा कलह के रूप में बढ़ जाती हैं तो वो घर घर नहीं रहता, वो एक मैदान जंग बन जाता है और ऐसी कंडीशन में इंसान का जीना बड़ा दुर्भर हो जाता है। शादियां टूट जाती हैं, बच्चों की ज़िंदगियां ख़राब हो जाती हैं, लड़कियां अपने घर वापस चली जाती हैं, दहेज के नाम पर पैसा मांग लिया जाता है और जाते समय वही लड़कियां वो दहेज वापस बटोर कर चली जाती हैं। सोच के देखिए कितना अजीब और कितना गंदा है ये सब, लेकिन ऐसा होता है और बढ़ते चलन के साथ ये चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। पर साथ ही परिवार हमेशा कोशिश करता है कि ऐसी चीज़ें ना हों, इसीलिए मैं आपको कुछ ऐसा बताने हमेशा चली आती हूँ जिससे आपके घर में सुख शांति बनी रहे। आज भी इसी श्रृंखला में सास और ननद आपसे बहुत प्यार करेंगी, ऐसा एक उपाय मैं बताने आई हूँ और बहू आपको अपनी जान से ज़्यादा मानेगी, ऐसा उपाय मैं सासों को भी बताने आई हूँ। दोनों के उपाय अलग-अलग हैं, लेकिन अगर आप करेंगी तो इससे आपका घर संवर जाएगा। आपका घर संवरेगा तो हमारा सारथी परिवार अपने आप संवर जाएगा। चलिए जी, मैं आपको कुछ भी अलग कुछ नया बताऊं उससे पहले मैं ये बता दूं कि मैं कौन हूं। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूं, वास्तुशास्त्री हूं, चेहरा भी पढ़ती हूं, आवाज़ भी पढ़ती हूं और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि आपकी सारथी हूँ इसलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। आज मैं आपसे बात करूँगी उन बच्चियों के बारे में जो अपनी सास और अपनी ननद से बहुत परेशान हैं, हमेशा बैठकर उनकी चुगलियां करती हैं। वो कितना भी अच्छा कर ले लेकिन फिर भी उनको फल हमेशा बुरा ही मिलता है। सुबह से लेकर शाम तक किचन में खड़ी रहे फिर भी उसे ये कहा जाता है तुझे कुछ बनाना नहीं सिखाया तेरी माँ ने, तेरी माँ ने तुझे कोई काम सिखा कर नहीं भेजा, कोई काम ढंग से नहीं होता तुझसे, जब देखो तब सारे उल्टे सीधे काम करती हैं। खुद चाहे पूरा दिन फ़ोन पे रहें लेकिन अगर वो बहुत 10 मिनट फ़ोन लेकर बैठ जाए ना, जब देखो तब फ़ोन पे लगी रहती हैं। ये नया सिस्टम चला है इनका, जब देखो तब ये फ़ोन पे ही लगी रहती हैं, सेल्फी खींचती रहती हैं। खुद चाहे दिन भर की पचासों पोस्ट डाल दें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन बहू ने अगर एक स्टेटस डाल दिया तो भाई सबके नाक कान सब खुले के खुले रह जाते हैं। हैं स्टेटस डाला, अच्छा लोगों को ये दिखाना चाहते हो, ये बताना चाहते हो। बेटा अगर दो तारीफ कर दे उस लड़की की तो भाई आग लग जाती है। ऐसा लगता है इन्हें तो सीधा अभी ज्वालामुखी के अंदर से निकाला गया है, इतना जबरदस्त उनके अंदर ज्वालामुखी उफन रहा होता है, आग के गोले निकल रहे होते हैं। क्यों बेटे ने तारीफ कैसे कर दी? वो बेटा जिसे मैंने पैदा किया, मैंने पाला, मैंने पोसा, अब वो मेरी तारीफ छोड़ के बहू की कर रहा है, ऐसा कैसा हो गया? मेरा बेटा बीवी का गुलाम कैसे हो गया? तो बस चालू हो जाता है बेटे और बहू के बीच में संग्राम का सिलसिला।
चालू हो जाता है उन दोनों के बीच में टेंशन्स क्रिएट करने का। और मेरे पास इतने सालों में अनगिनत लाखों ऐसी बच्चियां आई हैं जिन्होंने मुझे प्रूफ दिखाए हैं कि हमारी सास मौलवियों के पास जाती हैं, तांत्रिकों के पास जाती हैं, वहाँ से कुछ कुछ करा के लाती हैं, मुझे खिलाती हैं, मेरे पति को खिलाती हैं, मैं बीमार हो जाती हूँ, मेरे पति मुझसे दूर हो जाते हैं, मुझ पर चिल्लाते हैं, हम दोनों के फिज़िकल रिलेशंस बंद हो गए हैं, मेरे पति मुझसे हमेशा दूर दूर रहते हैं, बस अपनी माँ की बात सुनते हैं, अपनी माँ के साथ बने रहते हैं। अनगिनत ऐसी चीज़ें जो आप सोच नहीं सकती। कोई बात नहीं बेटा, आज मैं आपको जो उपाय बताने जा रही हूँ ना, उससे अब आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा और आपके पति पत्नी के रिश्ते तो मधुर होंगे ही होंगे, और वो सास जो आपकी माँ भी हैं आपके लिए अच्छा सोचना चालू हो जाएंगी। हमारे जीवन के अंदर हम जब किसी को अपना बना लेना तो फिर उस इंसान को भी हमें अपना मान लेना चाहिए, पर ऐसा लोग करते नहीं हैं। कोई बात नहीं, आपको क्या करना है, शुक्रवार को आपको आटे के अंदर थोड़ा सा चावल का आटा मिला देना है, उसकी एक रोटी बना लेनी है, नमक मत डालिएगा इसमें, उसकी एक रोटी बना लीजिए। उस रोटी के ऊपर आपको घी से अपनी सास का नाम लिख देना है और उसके बाद उसके छोटे छोटे टुकड़े कर कर आपको अपनी छत पे डाल देना है, जहां पर पशु पक्षी उसको खा लें। पांच शुक्रवार ये काम करिए और फिर देखिए आपके जीवन में कैसे बदलाव आता है। अगर आपके पास छत नहीं है, कुछ लोग मेरी तरह फ्लैट्स में रहते हैं, तो ऐसी जगह जाकर आप ये रोटी डालाइए जहां पर पशु पक्षी उसको खा लें। पशु भी खा सकते हैं, पक्षी भी खा सकते हैं। छत पे डालेंगे तो सिर्फ पक्षी खा पाएंगे, बाहर डालेंगे तो पशु भी खा लेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। पांच शुक्रवार आपको ये कार्य करना ही करना है। करेंगी कब? दिन में करेंगी ये कार्य, भरी दोपहरी में ये कार्य करेंगी। उसके बाद आपको शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे एक दोने के अंदर, प्लास्टिक का दोना मत लीजिएगा, जो पत्तल का दोना आता है ना वो ले लीजिएगा, या मिट्टी का ले लीजिएगा दिया। मिट्टी के दिए के अंदर ये ज़्यादा ठीक है, मिट्टी का दिया। मिट्टी के दिए के अंदर आपको शहद भर के उसके अंदर एक वाइट पेपर पर रेड पेन से अपनी सास का नाम लिखना है या अपनी ननद का नाम लिखना है, जो आपके लिए दिक्कत पैदा कर रहे हो उनका नाम लिखना है। ननद दो हैं, तीन हैं, चार हैं, सबका नाम लिख दीजिएगा। और आप उस पेपर को उसी शहद में डालकर पीपल के पेड़ के नीचे रखकर आ जाइएगा। पांच शुक्रवार, पांच शनिवार ये कार्य करिए और फिर देखिए कैसे आपके जीवन में परिवर्तन आता है। पीरियड्स आ जाएं तो बीच में ब्रेक कर दीजिएगा, नेक्स्ट टाइम से वापस स्टार्ट कर दीजिएगा।
चलिए जी, ये तो हुआ बहुओं के लिए। अब बात करते हैं सासों के लिए। ऐसा नहीं है कि आजकल की लड़कियां अपनी सासों को परेशान नहीं करती हैं, बहुत परेशान करती हैं, उनका जीना दुश्वार कर देती हैं। जो बेटा वो पाल पोस कर बड़ा करके उन्हें देती हैं, उन्हीं के साथ वो नाना प्रकार की चीज़ें कर कर उनको उनसे अलग करने की कोशिश करती हैं। घर में कलह बना रहता है, दुख का कारण होता रहता है और मैंने ऐसे बहुत सारे केसेस अपने जीवन में देखे हैं। तो आज आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे आपकी जो बहू है वो बिल्कुल सीधी हो जाएगी। एक बात और, आजकल की लड़कियों पे ना उनके मायके का बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है, जिसकी वजह से वो अपने ससुराल को कुछ नहीं मानती हैं। सारा टाइम उनको सिर्फ अपना मायका समझ में आता है और इस चीज़ का भुगतान ससुराल और ससुराल वालों को करना पड़ता है। ऐसी कंडीशन में उस घर के बड़े बुजुर्ग ये उपाय करके उस लड़की के मन को परिवर्तित कर सकते हैं, उसका मन अपने घर में लगा सकते हैं। और उसके लिए क्या करना है आपको बता देती हूँ। प्रत्येक शनिवार को माँ दुर्गा जी के मंदिर में जाकर आपको 5 जलेबियों का भोग लगाना है। माँ दुर्गा को जलेबियाँ अत्यंत प्रिय हैं और शनिवार के दिन जब आप ये कार्य करते हैं ना, तो इससे आपके जीवन में बहुत जल्दी आपको परिवर्तन दिखाई देते हैं। करके देखिए छोटे-छोटे उपाय, जीवन में आपके इससे परिवर्तन आए तो मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपके घर में भी कोई ऐसा कलह है जो ख़त्म होने पर नहीं आ रहा है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, मैसेज करिए और अपने जीवन में परिवर्तन के लिए हमसे बात करिए, समाधान पाइए और जीवन को खुशहाल बनाइए। मैं फिर आती हूँ कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्ण।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।